देखो, आप सभी मेरा एक बात याद रखना, अगर आप सभी चाहते हो कि इंडिया में जितने भी मेडिकल कॉलेज हैं, चाहे ऑल इंडिया कोटा से पार्टिसिपेट करते हो या स्टेट से, हर एक कॉलेज के बारे में डिटेल एनालिसिस आपको होना चाहिए। अगर आप स्टेट में पार्टिसिपेट करते हो या ऑल इंडिया कोटा में, आपको हर एक रूल्स और रेगुलेशंस के बारे में डिटेल पता होना चाहिए, तभी आप सभी को आपके रैंक पे बेस्ट डिजर्विंग कॉलेज मिलेगा। अगर अधूरा नॉलेज लेकर आप सभी पार्टिसिपेट करते हो तो कॉलेज तो मिलेगा, बट जो कहते हैं ना कि आपके रैंक पे बेस्ट डिजर्विंग शायद उसे चूक जाए। तो इसलिए मैं कंप्लीट डिटेलिंग आप सभी को समझा रहा हूं ताकि अभी समय है समझते रहिए और आप सभी को बेस्ट डिजर्विंग कॉलेज मिले। मेरा मेन मकसद यह है कि आपने जो मेहनत किया है, आपका जो रैंक है उस पर बेस्ट कॉलेज आपको दिलाना। शुरू करते हैं, आप सभी देखो। आप सभी का स्वागत है। अगर आप सभी राजस्थान स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपके स्टेट के कंप्लीट Counselling Process के बारे में बताने वाला हूं। इसको देखने के बाद बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। शुरू करते हैं। और हाँ, आप सभी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और Telegram को ज्वाइन कर लीजिए। बाकी स्टेट का धीरे-धीरे वीडियो आप सभी को मिल जाएंगे, परेशान ना होना। राजस्थान स्टेट के complete admission process round first, second, mop up, state round के बारे में बताने वाला हूं, counselling मोड के बारे में, डोमिसाइल रूल के बारे में, ओपन स्टेट के बारे में, expected cut off, documents requirement, fee structure, bond, security money और पेमेंट मोड के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन रखना आपके लिए बहुत जरूरी है। शुरू करने से पहले आप सभी को बता दूं, आप सभी देखो इसको, आप सभी को एक बात बता दूं, Counselling के रिलेटेड कोई भी इंक्वायरी आपको चाहिए इन दोनों नंबर पे आप सभी Whatsapp कर सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट्स का कॉल आ रहा है, इसलिए हो सकता है कॉल रिसीव ना हो या कॉल बैक आपको थोड़ी लेट से मिले, लेकिन Whatsapp का रिस्पॉन्स आपको तुरंत मिल जाएगा। और Goal MBBS mobile application Google Play Store से डाउनलोड करके रजिस्टर कीजिए, यहाँ पे कोर्स अवेलेबल है। अगर पहले से एप्लीकेशन डाउनलोड है तो आप सभी अपडेट कीजिए या अनइंस्टॉल करके एक बार फिर से इंस्टॉल करके रजिस्टर कीजिए। तो शुरू करते हैं डिटेलिंग राजस्थान स्टेट। कोई भी क्वेरी हो इस नंबर पे आप सभी भेज सकते हैं। तो सबसे पहले डोमिसाइल स्टेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखो, डोमिसाइल स्टेट में लिखा गया है educational based, it's optional but on residence based, permanent residence in Rajasthan for more than 10 year, 10 साल से परमानेंट रेजिडेंस है तो, या any female married to a male of Rajasthan domicile, अगर कोई फीमेल राजस्थान डोमिसाइल मेल से शादी करती है तो उनको डोमिसाइल एलिजिबिलिटी है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी के पास डोमिसाइल होगा। अब हम बात करते हैं सिक्योरिटी मनी के बारे में। तो सिक्योरिटी मनी जो है गवर्नमेंट कॉलेज के लिए यानी जनरल कैटेगरी के लिए 10,000 और 5,000 ओबीसी, एससी, एसटी और एमबीसी के लिए ये सिक्योरिटी अमाउंट है, मतलब रजिस्ट्रेशन फी जो कि रिफंडेबल है। Private Coll. के लिए बात करते हैं 2 लाख, सभी कैटेगरी के लिए ये रिफंडेबल है, ठीक है। अब हम बात करते हैं Counselling मोड के बारे में। तो आप सभी देखो, Counselling मोड राउंड फर्स्ट में आपका ऑनलाइन होगा, यानी ऑनलाइन आप सभी को रजिस्ट्रेशन फिलअप करना है, ऑनलाइन आप सभी को चॉइस फिल करना है और आप सभी को जो अलॉटमेंट आएगा वो आप सभी को शो करेगा ऑनलाइन। उसके बाद आप सभी को जाकर वेरिफिकेशन का प्रोसेस पूरा करना है।
राउंड सेकेंड में ऑनलाइन करना है, मॉपअप राउंड में भी ऑफलाइन होगा। मॉपअप राउंड को आप सभी राउंड थ्री भी बोलते हैं, या तो राउंड थ्री बोलो या मॉपअप राउंड बोलो, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। एसटी राउंड के लिए ऑफलाइन होगा। अब मैं आप सभी को एक बात यहां पे क्लियर कर दूं, ये जो राउंड फर्स्ट और सेकंड ऑनलाइन ऑनलाइन है, मॉपअप और एसटी ऑफलाइन ऑफलाइन यहां लिखा हुआ है, ये 2023 के यही था, 2023 में। इस बार जो काउंसलिंग होगा मे बी चेंज हो जाए, क्योंकि ऑलमोस्ट इंडिया के जितने भी स्टेट्स हैं उनका जो काउंसलिंग मोड है वो सभी के सभी ऑनलाइन हो चुके हैं। तो मुझे भी उम्मीद लग रहा है कि राजस्थान स्टेट भी मॉपअप और एसटी ऑनलाइन करेगा। बस दो ही चेंज होगा, तो इन्हीं दो में चेंज होगा, बाकी तो ऑनलाइन है ही। अब आगे देखते हैं, अब बात करते हैं ओपन स्टेट के बारे में। अगर आप सभी राजस्थान स्टेट के प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो ओपन है, लेकिन कुछ कंडीशन है। राजस्थान स्टेट के जो प्राइवेट कॉलेज है, अगर राजस्थान स्टेट के स्टूडेंट्स हैं वो राउंड फर्स्ट सेकेंड मॉपअप में सभी राउंड में एलिजिबल रहेंगे, पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन वैसे स्टूडेंट जो राजस्थान स्टेट के बाहर से बिलोंग करते हैं, यानी राजस्थान स्टेट से बिलोंग नहीं करते हैं और प्राइवेट में एडमिशन कराना चाहते हैं राजस्थान स्टेट में, तो आप सभी सेकेंड राउंड से एलिजिबल होंगे। और वो भी कंडीशन है कि अगर सेकेंड राउंड में सीट बचेगा उसी पे बाकी अदर स्टेट के स्टूडेंट्स एलिजिबल रहेंगे। मतलब अगर राजस्थान स्टेट के स्टूडेंट मान लो 100 सीट है और 95 स्टूडेंट जो है राजस्थान स्टेट के हैं, तो पहले प्रायोरिटी दिया जाएगा राजस्थान स्टेट के स्टूडेंट्स को, 95 स्टूडेंट्स को। जो पांच बच जाएंगे उसी पांच पे बाहर के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं। ये कं, ये कंडीशन है। अब बात करते हैं बॉन्ड स्टेटस के बारे में, आप सभी देख लो। ये बताया गया है कि जब आप सभी राजस्थान स्टेट के कॉलेज में एडमिशन लेंगे, आपको एक कमिटमेंट फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा कि आप सभी बीच में कोर्स को छोड़ नहीं सकते हैं और आप सभी को सर्विस दो साल का देना पड़ेगा। अगर आप सभी सर्विस नहीं देते हो तो फाइव लाख का पेनाल्टी आपको देना पड़ेगा। इसको लेकर मैं क्लियर करता हूं, ये बॉन्ड स्टेटस हो सकता है कि इस बार चेंज करे, वेरी करे, तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। 2023 तक जो था वो मैंने आपको बता दिया। एक बात आप सभी को और बता दूं, ये सर्विस जो दो साल का है इसको लेकर बहुत सारे पेरेंट्स और स्टूडेंट्स परेशान रहते हैं। मैं इसको क्लियर करता हूं। सर्विस जो होता है किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, अब सर्विस होता क्या है, देखो मान लो कि आपने एमबीबीएस फाइनल कर लिया, आपका पीजी में एडमिशन हो गया, कंफर्टेबली आप पीजी करेंगे, उसमें कोई भी रुकावट नहीं होगा। मान लो कि जिस कॉलेज से आपने एमबीबीएस पास आउट किया, पीजी भी कर लिया, मान लो कि करने के five year, seven year, ten year बाद अगर कॉलेज को रिक्वायरमेंट होगा आपका, आपके पास ही नोटिस भेजेगा कि आप अब सर्विस दो।
अगर कॉलेज को रिक्वायरमेंट नहीं हुआ, आपके पास नोटिस नहीं भेजा, तो आप सर्विस नहीं भी दे सकते हैं। बहुत सारे स्टेट या कॉलेज में ऐसे होते हैं कि सर्विस वो लेते ही नहीं है, बट अगर आप देना चाहते हो आप खुशी खुशी दे सकते हो। तो इसको लेकर बिल्कुल आप गलतफहमी ना पालेंगे कि पीजी में दिक्कत होगा या तुरंत देना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। मान लो कि आप पीजी में एडमिशन ले लिए हो और कॉलेज से नोटिस आता है कि सर्विस देना है, आप उनको बताओ, रिप्रेजेंट करो कि मैं अभी पीजी कर रहा हूं, वो आपको समय देंगे, टेंशन की बिल्कुल बात नहीं है, कोई भी बाधा नहीं होता है। आगे देखते हैं पेमेंट मोड की बात करते हैं तो ऑनलाइन पेमेंट मोड अवेलेबल है। अब आप सब भी देखो राजस्थान स्टेट का कट ऑफ, ये कट ऑफ 2023 का है, ठीक है। ये रहा ऑल इंडिया रैंक, सभी कैटेगरी वाइज आप सब भी देख लो, और ये रहा स्कोर। बहुत सारे स्टूडेंट्स ये पूछते हैं भैया इस बार एक्सपेक्टेड क्या रह सकता है। देखो लास्ट राउंड तक, ये लास्ट राउंड का ओवरऑल कट ऑफ है। मैं बस इतना कह सकता हूं, मेरा अपना अनुमान है कि अगर कट ऑफ हाई होता है तो आप इतना मानना, इसमें मान लेना कि थ्री टू फोर नंबर और आप सभी लेकर चलना, ठीक है, थ्री टू फोर नंबर और ऊपर जा सकता है, ये लाजिम है, लास्ट राउंड तक जा सकता है, ठीक है। इसमें आप सभी को प्रेशर लेने की जरूरत नहीं कि अरे कट ऑफ बहुत हाई हो गया। देखो हर साल थोड़ा बहुत कट ऑफ ऊपर जाता है, ये आप सभी मान कर चलना। मैं सभी कैटेगरी में मान लेना ऑलमोस्ट ये मान कर चलना, किसी में तीन किसी में चार, हो सकता है किसी में दो ही नंबर ऊपर जाए हाई हो, किसी में पांच भी चला जाए, तो आप ये एक्सपेक्ट करके चलना। बाकी एक बार ऑल इंडिया रैंक आता है तो मैं आप सभी को डिटेलिंग बताऊंगा। अब मैं आप सभी को बताता हूं कि आपके स्टेट में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कौन कौन से लगेंगे, क्या लेकर जाना है। कंप्लीट ये 22 डॉक्यूमेंट्स आपके पास होना चाहिए। मैं आप सभी को बता दूं जो पहला डॉक्यूमेंट है अभी ये आपके पास नहीं होगा, जब राजस्थान स्टेट का फॉर्म अप्लाई होगा काउंसलिंग के लिए, उसका पार्ट ए पार्ट बी है, ठीक है। बट बाकी आप सभी के पास ये भी स्कोर कार्ड अभी रिलीज नहीं हुआ है, रिलीज होगा। बाकी देख लेना अलॉटमेंट लेटर भी अभी आपके पास मिलेगा जब कॉलेज अलॉट होगा तो। मार्कशीट आप देख लो, ये बर्थ सर्टिफिकेट, ठीक है, date of birth tenth marksheet होता है। सेकेंडरी एग्जामिनेशन टेंथ का आपका, मार्कशीट इलेवेंथ का, और seventh number offline application form fill up होगा उसमें, ठीक है। ये आपका कोई भी एक driving licence, PAN card, voter ID card, कोई भी एक प्रूफ होना चाहिए। वैलिड कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, कास्ट अगर है तो ओबीसी चाहे एससी एसटी एमबीसी जो भी है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, अगर स्टेट से अगर आप सभी काउंसलिंग कर रहे हो तो जरूरी है। फोर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स जो आपने नीट एप्लीकेशन फॉर्म में फिलअप किया वो चाहिए। अगर आपने पीडब्ल्यूडी से फॉर्म को अप्लाई किया है तो पीडब्ल्यूडी नहीं फिजिकली हैंडीकैप के लिए। ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट अगर ईडब्ल्यूएस फॉर्म को अप्लाई किया है तो वो होना चाहिए। ये आपके पास ये डब्ल्यूपी सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर एप्लीकेबल है तो, इससे अगर बेनिफिट लेना चाहते हैं तो। अगर बॉन्ड या bank guarantee as per applicable proforma, अभी जब उस समय आएगा ना तो इसके बारे में आपको बताऊंगा।
Proof regarding family annual income less than, अगर मान लो कि कास्ट सर्टिफिकेट से बेनिफिट लेते हो, जैसे ईडब्ल्यूएस हो गया, ओबीसी हो गया, आपको ये इनकम सर्टिफिकेट बनवा लेना है। तो ये सब एनआरआई के लिए है, ठीक है। एड्रेस प्रूफ आप सभी एनआरआई के लिए है, ये है, ये एनआरआई के लिए है। गैप सर्टिफिकेट आप सभी बनवा लेना, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं गैप, गैप सर्टिफिकेट बनवा लेना, मैं फॉर्मेट आपको दे दूंगा, वो बनवा लेना। Neet 2024 का कंफर्मेशन पेज आपने जो अप्लाई किया था उसका कंफर्मे-, कंफर्मेशन पेज आपके पास होगा, वो यहां लगेगा। इसको मैंने आप सभी को बता दिया। आगे देखते हैं, अब बात करते हैं कि Counselling Process के बारे में, राउंड फर्स्ट, सेकेंड, मॉपअप और एसटी राउंड के बारे में, इसको देख लेना। 2023 के अकॉर्डिंग जो भी रूल्स और रेगुलेशंस था वो मैं आपको बता रहा हूं। बहुत माइनर चेंज हर साल होता है या नहीं भी होता है, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले राउंड फर्स्ट के बारे में यहां देखो लिखा गया है, fresh registration will be open before every round of counselling in Rajasthan, upgradation will be available up to third round, ठीक है। चलो सबसे पहले आप सभी को बता दूं, चॉइस फिलिंग आप सभी को ऑनलाइन करता हो, करना होता है, पहला पॉइंट। सेकेंड पॉइंट, अगर राउंड फर्स्ट में आप सभी को कोई भी कॉलेज अलॉट हो गया, उस कॉलेज से आप संतुष्ट नहीं है, तो आप सभी फ्री एग्जिस्ट कर सकते हैं। अब मैं फ्री एग्जिस्ट के बारे में बता दूं, फ्री एग्जिस्ट का मतलब यह होता है कि मान लो कि आपको कोई कॉलेज अलॉट हुआ और चाहते हैं इस कॉलेज को छोड़ना, उस कॉलेज को छोड़ सकते हैं, कोई भी पेनाल्टी आपको नहीं लगेगा। यहां पर लिखा गया है कि candidate allotted a seat in first round and does not report या ज्वाइन नहीं करते हैं, would not be penalise, penalise नहीं किया जाएगा। Registration fee will not be forfeited. Forfeited का मतलब होता है कि आपका रजिस्ट्रेशन फी जब्त नहीं किया जाएगा और आप सेकेंड राउंड के लिए एलिजिबल रहेंगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आगे बताया गया, यहां पे देखो बताया गया कि अगर मान लो कि आप सभी को राउंड फर्स्ट में कॉलेज मिल गया है और सेकेंड राउंड में जाना चाहते हैं तो आप सभी अपग्रेड कर दीजिए, अपग्रेड का फैसिलिटी अवेलेबल रहेगा, आपको इसमें चिंता करने की जरूरत नहीं है। और मान लो कि आपको कॉलेज मिला, आपने अपग्रेड भी कर दिया और ऑल इंडिया कोटा से आपको कॉलेज मिल गया, तो कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, आप अपने स्टेट का कॉलेज रिजाइन करके ऑल इंडिया कोटा में जा सकते हैं। बट जो रिजाइन का टाइम दिया रहेगा प्रॉपर आपके स्टेट अथॉरिटी का, उसके बीच में रिजाइन करना है, या आप सभी रिजाइन कर सकते हैं थर्ड राउंड में ऑन स्पॉट। ये बात ध्यान से, सबसे इंपॉर्टेंट एक बात बता दूं, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, रिजाइन का एक टाइम टेबल दिया जाता है, उस टाइम टेबल के अंदर रिजाइन कीजिएगा। ये मैं पर्सनली सजेस्ट आपको करूंगा, क्योंकि रिजाइन का जो प्रोसेस है ना वो अपने स्टेट अपने अकॉर्डिंग बनाते हैं, तो उनसे कभी भी पंगा मत लेना, जो टाइम टेबल दिए जाएंगे उसके अंडर में रिजाइन करना आप सभी। आगे देखो आप सभी, अब दिया गया है कि ट्यूशन फी है, आप सभी को डिपॉजिट करना होगा फर्स्ट राउंड में। अगर मान लो कि आप सभी ने फर्स्ट राउंड में कोई भी चॉइस फिल नहीं किया तो आपको कॉलेज अलॉट नहीं किया जाएगा, फिर आप सभी को फर्दर सेकेंड राउंड के लिए इंतजार करना पड़ेगा। यहां लिखा गया है कि while reporting for admission please carry all the relevant certificate. अभी जो आप सभी को सर्टिफिकेट के बारे में बताया, डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट, वो सब कुछ ले जाना पड़ेगा, ओरिजिनली ले जाना पड़ेगा। अंडरटेकिंग आप सभी को सबमिट करना पड़ेगा डॉक्यूमेंट, और सब कुछ ओरिजिनल आपको ले जाना पड़ेगा। कोई फोटो स्टेट अगर ले जाते हैं तो आपको एडमिशन नहीं लिया जाएगा, ध्यान से देना। These original document may be kept with the institution till completion of their course. This original documents मतलब ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो आप देते हैं तो आपका कॉलेज वो अपने पास रख लेगा। जब आप एमबीबीएस फाइनल करते हैं तभी वो देता है। रीजन क्या है? ताकि आप कहीं और एडमिशन ना ले लो, ठीक है। ये बहुत सारा गोलमाल होता है, ठीक है। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं सेकेंड राउंड के बारे में। देखो तो सेकेंड राउंड के बारे में आपको बता दूं कि अगर आपने फर्स्ट राउंड में एडमिशन लेकर अपग्रेड किया है, तो आप सभी को अगर सेकेंड राउंड में अपग्रेड हो जाता है तो फिर से आप सभी को एडमिशन का प्रोसीजर करना पड़ेगा। अगर मान लो कि फर्स्ट राउंड में आपने एडमिशन ले लिया है और सेकेंड राउंड के लिए अपग्रेड किया है, और अगर सेकेंड राउंड में आपको कॉलेज नहीं मिलता है और चाहते हैं रिजाइन करना, तो आप सेकेंड राउंड में रिजाइन कर सकते हैं। रिजाइन करते हैं तो आपको कोई भी पेनाल्टी नहीं लगेगा, कोई भी आप सभी को रजिस्ट्रेशन फी जब्त नहीं किया जाएगा और आप सभी फर्दर राउंड के लिए एलिजिबल है, यहां पर लिखा गया है। और अगर आप सभी राउंड सेकेंड में एडमिशन ले लेते हैं तो थर्ड राउंड के लिए फिर से आपको अपग्रेड करने का मौका दिया जाएगा। आप सभी इस बात को ध्यान दीजिएगा। यहां लिखा गया है if you get a seat allotted and you want to join on it then you can join and upgrade in it in third round. मतलब अपग्रेड तभी कर सकते हैं जब आप कॉलेज ज्वाइन करते हैं, ये आप सभी ध्यान रखेंगे। आगे चलते हैं। अब देखो आप सभी यहां बताया गया है कि अगर आप सभी राजस्थान स्टेट से बाहर से बिलोंग करते हैं और राजस्थान स्टेट प्राइवेट के लिए आप सभी फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो पहला रूल ये है कि सेकंड राउंड से एलिजिबल है। सेकंड रूल ये है कि अगर सीट बचेगा तभी आप उस पर अप्लाई कर सकते हैं, तभी उस पर एलिजिबल है। अगर आप सभी कैटेगरी अदर सेलेक्ट करते हैं तो आपको एनआरआई कोटा से कंसिडर किया जाएगा। आगे लिखा गया है कि अगर आप सभी को राउंड सेकेंड में कॉलेज अलॉट किया जाता है और आप सभी ने अगर रिपोर्ट नहीं किया, ज्वाइन नहीं किया, तो आप सभी का जो रजिस्ट्रेशन फी है वो जब्त कर लिया जाएगा। राउंड थ्री के लिए आप एलिजिबल तो रहेंगे, बट फिर से आप सभी को फ्रेश रजिस्ट्रेशन करके आप सभी को रजिस्ट्रेशन फी देना पड़ेगा। Original document must require for allotment, मतलब जब वेरिफिकेशन को जाते हैं तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप सभी लेकर जाएंगे। आगे देखें, अब मैं थर्ड राउंड के बारे में बात करता हूं।
थर्ड राउंड जो है वो ऑफलाइन मोड में होता है, ठीक है। अब बताइए कि फ्रेश रजिस्ट्रेशन तो ओपन रहेगा, और अगर आप सभी Private Coll. के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं Rajasthan में, तो आप सभी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, बट पहले राजस्थान स्टेट के स्टूडेंट्स को Private Coll. से सीट दिया जाएगा। अगर सीट बचता है तभी अदर स्टेट के स्टूडेंट्स इस पे एलिजिबल हैं। ये एनआरआई कोटा के लिए first and second round join candidate can upgrade in the seat, यानी सेकंड राउंड में कॉलेज मिला, मिला तो अपग्रेड कर सकते हैं। In the third round the vacant seat of NRI is converted into management quota, यानी पेमेंट सीट में कन्वर्ट करेगा अगर एनआई कैंडिडेट नहीं है तो। ST round if seat vacant, अगर सीट वैकेंट है तभी एसटी राउंड होता है। तो मैंने तीन राउंड के बारे में बताया, अगर एसटी राउंड जब होगा तो मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं इसलिए बताया, पहले फर्स्ट सेकेंड और मॉपअप राउंड अच्छे से आप सभी इसको देखें समझें। अभी बात करते हैं एक कॉलेज के बारे में। देखो जब आप सभी काउंसलिंग करते हो तो बहुत सारे अलग-अलग बेसिस पे आप सभी को ध्यान देना होता है, इस बात पे खासतौर आप सभी ध्यान दीजिएगा। आगे देखते हैं। अब मैं आप सभी को एसएमएस मेडिकल कॉलेज जयपुर के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा, इंफॉर्मेशन दूंगा। प्रत्येक कॉलेज के बारे में आपको बहुत डिटेलिंग इंफॉर्मेशन होना चाहिए, तभी आप सभी प्रेफरेंस लिस्ट फिलअप कर सकते हैं, तभी आपको बेटर कॉलेज मिलेगा। अगर आप सभी ऊपर ऊपर से आप सभी, अ, रूल्स जानते हैं या प्रेफरेंस तैयार करते हैं, चाहे ऑल इंडिया कोटा हो या स्टेट, तो आपका काउंसलिंग कहीं ना कहीं गलत होगा। ध्यान से हर एक स्टेट के बारे में, हर एक कॉलेज के बारे में आप सभी बढ़िया से एनालिसिस जरूर कीजिएगा। शुरू करते हैं। इस्टेब्लिशमेंट इसका 47 में हुआ था। करंट जनरल बेड 6251 है। टोटल सीट 208 है, ये इंक्रीज भी कर सकता है। हॉस्टल फैसिलिटी आपको सिंगल बेड का क्या लगेगा देख लेना, 32,300, डबल बेड चार्ज 25,900, ट्रिपल बेड चार्ज 21,000 पर ईयर का मैं आप सभी को बता रहा हूं। फी स्ट्रक्चर जो था 2023 में, 2023 में वो था 63,800 after fee increment. MBBS bond status आप सभी को जो मैंने स्टार्टिंग बताया कि आप सभी को सीट नहीं छोड़ना है, वो फॉर्म फिलअप करना है और 2 साल का बॉन्ड देना है। अगर बॉन्ड नहीं देते हैं तो आपको 5 लाख का पेनाल्टी लगेगा। इसका जो रैंकिंग है वो टॉप 20 रैंकिंग है पूरे इंडिया में, ऑल ओवर इंडिया ये रैंकिंग बता रहा हूं। और स्टेट का नंबर 1 कॉलेज है। कॉलेज फी पेमेंट आप सभी को ऑनलाइन मोड में भी अवेलेबल है। पेरेंट्स को जब आप सभी एडमिशन लेने जाते हैं तो पेरेंट्स को जाना बहुत जरूरी है। आगे बात करते हैं। अब आप सभी देखो कि जब आप सभी ऑल इंडिया कोटा 15% में एडमिशन लेना चाहते हैं, या ऑल इंडिया कोटा 15% का है, ये मैंने अभी तक जितना बताया वो सब स्टेट का ही बताया, बट एक ये जो बता रहा हूं डॉक्यूमेंट वो 15% एमसीसी का है। आप सभी इसका स्क्रीनशॉट लेना, आप सभी को जरूरत पड़ेगा कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको वहां ले जाना है, इसको एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। मैं बहुत छोटा कर दिया, एक बार स्क्रीनशॉट आप सभी ले लो। ये सब डॉक्यूमेंट लगेंगे। बाकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन मैंने आप सभी को दिया। तो अगर आप सभी को कोई भी क्वेरी है इस नंबर पे आप सभी Whatsapp कर सकते हैं। Goal MBBS mobile application Google Play Store से आप सभी डाउनलोड कर लो, आप सभी को कंप्लीट गाइडेंस, Personal Counselling, आप सभी गाइडेंस मिल जाएगा। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।